Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. So guys, हमारी जो फर्स्ट यूनिट है वो है कला विधा के रूप में सिनेमा। इसका Syllabus का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दिया है। इसकी प्लेलिस्ट की आपको बाकी क्लासेस भी मिल जाए वो मैंने उसमें प्रोवाइड कर दी है। बट अकॉर्डिंग टू थंबनेल तो ये आज की पहली क्लास है और इस क्लास से हम अपनी फर्स्ट यूनिट कंटिन्यू कर रहे हैं। सो, कला विधा के रूप में सिनेमा को हम कंटिन्यू करेंगे और इसको हाफ पढ़ेंगे, then half हम पार्ट टू के अंदर पढ़ेंगे क्योंकि इसको थोड़ा डीपली समझना ज़रूरी है, ठीक है। सो, कला का संबंध जो है एक सृजन से है और इंसान ने अपने स्टार्टिंग टाइम से अब तक पूरा तरीके से सृजनात्मकता का परिचय दिया है, ठीक है। तो इंसान की जो सभ्यता है, मानव सभ्यता है, उसके विकास के साथ कला रूपों का भी डेवलपमेंट हुआ है। जब इंसान बढ़ता गया, जैसे पहले ब्लैक एंड वाइट मूवीज़ आती थी, फिर कुछ था, फिर कुछ था, फिर आगे बढ़ के टेक्निक्स इतनी हो गई कि कलर मूवी आ गई है। बैठे बैठे अब इतनी ज़बरदस्त टेक्निक कि हमें ऑस्ट्रेलिया की शूटिंग के लिए विज़िट नहीं करना होगा। हम लोग अपने आप वहाँ जाकर, मतलब हम लोग इन the sense camera man है, डायरेक्टर है, अगर मजबूरन एक्टर एक्ट्रेस नहीं जा सकते हैं तो किसी और से शूटिंग करवा के उनका फेस वहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं। तो ये वो वाली चीज़ें होती हैं, ठीक है, कि डांस का स्टंट के लिए, इन सब चीज़ों के लिए उनके फेस एडजस्ट कर दिए जाते हैं, वो हीरो हीरोइंस नहीं करते हैं। तो ये वो वाली चीज़ें हैं कि इंसान की सभ्यता के साथ इंसान मानव का विकास हुआ है, मानव की सभ्यता के साथ मानव के मस्तिष्क का कला रूपों का भी विकास हुआ है। कला की हेल्प से दिमाग और उसकी कल्पना को पढ़ना बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। कि जस्ट लाइक एग्जांपल कोई आर्टिस्ट है, आर्टिस्ट अपने अपने तरीके, अब पैब्लो पिकासो का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो पैब्लो पिकासो जिस तरीके की पेंटिंग बनाया करते थे उन उस पेंटिंग से उनको ही जाना जाता था। एम एफ हुसैन जिस तरीके की पेंटिंग्स बनाया करते थे वो पेंटिंग्स देखते ही हो जाता हाँ ये एम एफ हुसैन ने बनाई है। तो ये कि कला के अंदर उनका मस्तिष्क और उनकी शिक्षित उनकी शिक्षाएं दिखती हैं, उन पता लगता है कि हाँ अगर हम बिना नाम पढ़े भी नीचे नाम नहीं देखे ना पेंटिंग पे क्या लिखा है तो हमें पता है ये एम एफ हुसैन ने बता बनाई होगी। लियोनार्डो दा विंची ने मोनालिसा की पिक्चर बनाई, दुनिया को पता है। क्यों पता है भाई? उनका जो दिमाग था वो यही चीज़ को प्रेफर करता था और उनकी मैक्सिमम पेंटिंग्स ऐसी ही थी मोनालिसा टाइप वाली, ठीक है। तो जी ये वाली बात है कि जो मानवता के बेहतरीन सपनों को पार कर सके, जहाँ पर मनुष्य एक तरीके से जाकर ठहर सके कि हाँ हाँ अब भाई यहाँ पर मैं हूँ, मैं यहाँ रह सकता हूँ, मैं यहाँ खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। तो ऐसे विचारों को उठाकर रखा जाता है सिनेमा के अंदर। एक शॉट, सिर्फ एक शॉट सौ बार हज़ार बार लिया जाता है क्योंकि वो ठीक नहीं आता और दर्शकों तक उस शॉट को पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। ये जो आप यूट्यूब पे एड्स वगैरह स्किप कर देते हो ना, इसको बनाने में कितने महीने कितने करोड़ रुपए सब लगते हैं और आप स्किप कर देते हो।
देखते नहीं हो। तो ये वो वाली चीज़ है कि उसके अंदर उनका दिमाग लग रहा है, टेक्निक्स लग रही हैं, कैमरा मैन है, डायरेक्ट किया जा रहा है, हीरो हीरोइन जो भी रखे गए हैं वो हैं, ठीक है, ये वो वाली चीज़ें हैं सारी। तो भाई उसका जो है ऊपरी ऊपरी हम मतलब एक तरीके से हमें संतुष्टि मिलनी चाहिए, हमें रिलैक्स मिलना चाहिए कि हाँ हमारा काम जो है एक प्रॉपर तरीके से हुआ है। सिनेमा कई कलाओं के लिए जाना जाता है, जस्ट लाइक एग्जांपल डांस के लिए आ, या फिर हमारे म्यूज़िक के लिए, या फिर हमारी बहुत सारी चीज़ों के लिए, चित्रकला के लिए, एक्टिंग के लिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए, ठीक है। सिनेमा आज के दौर में भी एक बहुत महत्वपूर्ण कला है, बहुत महत्वपूर्ण। में भी का मतलब है कि पुराने टाइम पर भी ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कला थी, क्योंकि आप पुराने कैरेक्टर्स, एक्टर्स सब जानते होंगे। मधुबाला थी, ऋषि कपूर थे, नीतू थी, और भी उनसे भी पुराने जो बहुत सारे थे एक्टर्स एक्ट्रेसेस, वो बहुत अच्छी एक्टिंग, अपनी एक्टिंग में डूब गए बिल्कुल। उन्होंने हम लोगों का मनोरंजन किया, हमें अपनी तरफ अट्रैक्ट किया, तो ये वो सारे लोग होते हैं। सिनेमा आज के टाइम पर भी इनफैक्ट आज की पीढ़ी पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट डालता है। जितने देख लो सारे न्यू मैरिड कपल्स हैं, यंगस्टर्स हैं, बॉयज़ गर्ल्स हैं, सब ज़्यादातर सिनेमा में वही होते हैं, बजाय ओल्ड एज या फिर थर्टी फाइव फोर्टी फाइव उम्र के लोगों के। ये वाले लोगों के एडोलसेंट्स, टीनेजर्स, ये ज़्यादा बच्चे दिखाई देते हैं। अब आ जाओ जी सिनेमा के सामान्य परिचय पर। अब हम बहुत नॉर्मल सा इसका इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि व्हाट इज़ सिनेमा, ठीक है। तो सिनेमा हमारी संस्कृति का हिस्सा है, ये बात आप सबको पता है और होनी चाहिए कि बॉलीवुड एक तरीके से हमारी संस्कृति का हिस्सा मानी जाती है, जिसमें अलग अलग कल्चर्स के, अलग अलग रिलीजन्स के लोग काम करते हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन और जो नास्तिक हैं वो भी काम करते हैं और हमारी संस्कृति को दिखाते हैं कि yes, India is a democratic and secular country. हमारे ज़िंदगी को अगर कोई कला बहुत ज़्यादा मिल पाई है और कहीं से मिल पाई है तो वो सिर्फ सिनेमा से मिली है। ये बात भी याद रखना कि हमें टेक्निक्स, हमारे, हमें नॉलेज, हमें इमेजिनेशंस, हमें एंटरटेनमेंट, सब चीज़ें जो मिली हैं कहाँ से मिली हैं? सिनेमा से मिली हैं। सिनेमा के स्टार्टिंग से ही व्यावसायिक और अव्यावसायिक जो फिल्में थीं वो बननी शुरू हो गई थी। कमर्शियल और नॉन कमर्शियल मूवीज़ की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है, कि भाई डॉक्यूमेंट्रीज़ भी, डॉक्यूमेंट्रीज़ तो अब कहीं जाकर इतनी ज़्यादा बननी शुरू हुई हैं, पहले कमर्शियल और नॉन कमर्शियल दोनों मूवीज़ बनाई जाती थी, ठीक है, कि आ, मतलब रियल बेस्ड स्टोरी से रिलेटेड भी, लव स्टोरी से रिलेटेड है, एक्शन मूवीज़ हैं, ये सब कुछ हमारे स्टार्टिंग से बनाई जाती हैं, कोई अब नई नई नहीं आई हैं। तो जी उन्हीं फिल्मों को दर्शकों ने और आलोचकों ने याद रखा जिन्होंने हमारी संस्कृति को बहुत गहराई से दिखाया। टॉलीवुड मूवीज़ में आप लोग उनका पहनावा ज़्यादातर ज़्यादातर साड़ी, लहंगा ये सब देखते हो, ज़्यादातर देखते हो, ठीक है। हीरोइन अगर बाहर से पढ़कर आई है या बाहर रहती है तो वो ज़रूर शॉर्ट कपड़े पहनी हुई होती है, वेस्टर्न लुक अपनाई होती है, लेकिन मैक्सिमम टॉलीवुड में साउथ इंडियन पहनावा, साउथ इंडियन सब कुछ दिखाया जाता है। इनफैक्ट वहाँ के हीरो हीरोइंस अगर अपनी मूवी का प्रमोशन भी करते हैं तो साड़ी सूट में, धोती में, लुंगी में, इन सब कपड़ों में ही करते हैं। वो अपने उस पहनावे को ज़्यादा पसंद रखते हैं बजाय बॉलीवुड के। बॉलीवुड में तो बहुत ही ज़्यादा वेस्टर्न आ चुका है। बॉलीवुड तो बिल्कुल हॉलीवुड जैसा हो चुका है ऑलमोस्ट, क्योंकि वहाँ का पहनावा बिल्कुल वैसा बन चुका है। कोई भी साड़ी पहनना, सूट पहनना पसंद नहीं करता, सबको जीन्स टॉप चाहिए, क्रॉप टॉप चाहिए, वन पीस सूट चाहिए, ये सारी चीज़ें हैं। सिनेमा सिर्फ आनंद नहीं, विचार भी है। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं और उसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि सिनेमा से हमें क्या विचार प्राप्त होते हैं, हमें क्या मैसेज मिलते हैं। सिनेमा से क्या मैसेज मिलते हैं भाई? आप तो बोलोगे कुछ नहीं, एंटरटेनमेंट मिलता है। ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स, सिनेमा से हमें बहुत तरीके के मैसेजेस मिलते हैं। उसके एग्जाम्पल में आप लोग बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स दे सकते हो। होप सो कि आप सभी मूवीज़ देखते हो, और क्या होप सो क्या देखते ही होंगे भाई, मूवीज़ को कौन छोड़ रहा है। हाँ, तो आप सब मूवीज़ देखते हो, उसमें आप एक्शन देखते हो, ड्रामा देखते हो, रोमांस देखते हो, थ्रिल देखते हो, सब कुछ देखते हो, लेकिन उन मूवीज़ के मैसेज को कभी जानने की कोशिश की है? नहीं की ना? तो उन मूवीज़ के मैसेज को जानो, क्योंकि ये आपका सब्जेक्ट है। एग्जाम्पल के तौर पे आपको बहुत सारी मूवीज़ मिल जाएंगी, थ्री इडियट मिल जाएगी, तारे ज़मीं पर मिल जाएगी, ठीक है, बहुत सारी मूवीज़ हैं जो आपको मिल सकती हैं कि हाँ हमें ये मैसेज दिया गया है इस मूवी के अंदर। ओके, सो ये वाली चीज़ है कि हमें विचार भी मिलते हैं, सिर्फ मनोरंजन ही नहीं मिलता। उसके अलावा ये कि सबसे लोकप्रिय कला माध्यम से के रूप में सिनेमा को देखा जाता है कि सबसे लोकप्रिय कला जो है हमारा सिनेमा ही है। फिल्में समाज और समय का जो एक दस्तावेज़ सी बन चुकी हैं कि हाँ फिल्में समाज और समय को एक साथ कि हाँ कि मतलब अब ये चीज़ हो गई है कि नॉर्मली आपस में रिलेट करके हद से हद साढ़े तीन घंटे की मूवी होती है। इससे ज़्यादा लंबी मूवी बहुत से बहुत चार घंटे की होती है, इससे ज़्यादा की नहीं होती है, क्योंकि बनाने वाले को भी पता है कि सामने वाला कितनी देर बैठ के मेरी मूवी देखेगा, नहीं देखेगा इतनी देर तो वो देखेगा ही नहीं, बीच में छोड़ छोड़ के उठ जाएंगे, फिर उनको जो स्टार्स हैं, जो भी चीज़ें हैं वो नहीं मिल पाएंगी और उनका जो बजट है वो भी नहीं बन पाएगा। इसलिए फिल्में समाज का एक चरित्र होती हैं कि उनका कैरेक्टर पता लगाती हैं। उसके अलावा किसी भी घटना पर बनी फिल्में जो हैं समाज के अंदर बदलाव भी लाती हैं। बहुत सारी बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं जो किसी रियल बेस्ड स्टोरी पर बनी हो, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे गंगूबाई आप ले सकते हो, ठीक है। उसके अलावा आप लोग आर्मी की जो अभी एक मूवी आई थी, मुझे नाम याद नहीं है, जिसमें कायरा और सिद्धार्थ मल्होत्रा हैं, उनका मुझे बिल्कुल नाम याद नहीं आ रहा मूवी का, उस मूवी का एग्जाम्पल ले सकते हो।
उसके अलावा आप बहुत सारी मूवीज़ हैं, विवेकानंद पे मूवी बनी हुई है, बी आर अंबेडकर पे मूवीज़ बनी हुई हैं, गुरु नानक देव जी पे मूवीज़ बनी हुई हैं। तो उन सब का एग्जाम्पल दे सकते हो कि समाज में बदलाव लेकर आती हैं कि हाँ ये लोग भी कुछ थे। स्पेशली रामानुजन जैसी मूवीज़, रामानुजन को कैसे दिखाया गया, बी आर अंबेडकर को कैसे दिखाया गया, सबने बहुत स्ट्रगल की है अपनी लाइफ में, अपनी सब चीज़ों में, जो आज के टाइम पे जाने जाते हैं और इन फ्यूचर दुनिया ख़त्म होने तक जाने जाएँगे। इन्होंने ऐसा कुछ किया है, ठीक है। तो जी किसी भी घटना पर जो फिल्म बनती है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, स्पेशली बाकी मूवीज़ के अकॉर्डिंग। तो नाइन्टीज़ के टाइम पर हिंदी सिनेमा में कई तरह के ग्रुप्स बन गए थे। कुछ लोगों के लिए तो सिनेमा सिर्फ व्यवसाय था, कुछ लोगों के लिए एंटरटेनमेंट था, पुरानी पीढ़ी के लिए एंटरटेनमेंट था, सॉन्ग्स अच्छे थे, सब चीज़ें थी, ठीक है। तो जिन्होंने बहुत लंबे समय के बाद अपना जगह बनाई और एक तरह से पैसा बनाकर कमाते चले गए, कमाते चले गए, रुके ही नहीं, वो लोग कौन थे नाइन्टीज़ के टाइम से? सबसे पहले हमारे राम गोपाल वर्मा हैं, जिन्होंने बहुत पुराने टाइम से अपने आप को डेवलप करना शुरू करा और डेवलप करते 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 बहुत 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 ज़्यादा आगे बढ़ गए, जो आज तक चलते आ रहे हैं। डेविड धवन को तो कौन नहीं जानता, वरुण धवन के फादर हैं और इन्होंने बहुत फिल्में डायरेक्ट की हैं, उसके बाद अपने बेटे को एक्टिंग में लिया है, तो इनका पैर जो था बहुत अच्छे तरीके से जमा रहा। उसके अलावा करण जौहर है, करण जौहर करण जौहर की हर दूसरी तीसरी फ़िल्म ज़रूर आती है। उसके डायरेक्टर या फिर राइटर या फिर प्रोड्यूसर कोई ना कोई हमारे करण जौहर ज़रूर होते हैं। इनकी कुछ famous movies student of the year है या फिर और भी मूवीज़ हैं जो लोगों ने बहुत पसंद करी, तो ये कुछ मूवीज़ वो हैं। राजकुमार संतोषी भी बहुत अच्छी मूवीज़ को रिकमेंड करते हैं, उसमें एक्टर्स अच्छे अच्छे मतलब लेकर आते हैं, कोशिश करते हैं कि उन एक्टर्स के चेहरे उभारें जो ज़्यादातर सुर्खियों में नहीं हैं और उनकी एक्टिंग से फिर वो लोग मशहूर होने लगे। Just like example Ajay Devgan जब सबसे पहले फ़िल्म में आए थे उनको कोई नहीं जानता था, कोई नहीं देखता था, लेकिन आज का टाइम ऐसा है कि वो अपनी फ़िल्में खुद प्रोड्यूस करते हैं, खुद डायरेक्ट करते हैं, उनके अंदर इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं, ठीक है। उसके बाद जी ये वाले जो ये सारे लोग थे ना, ये सिनेमा के समाज को बदलना चाहते हैं, अब जी चाहते थे और इन्होंने बदला भी। तो जी ये वाली चीज़ कि उसके अलावा अनुराग कश्यप हैं, तिग्मांशु धुलिया हैं, दिवाकर बनर्जी हैं, सुजीत सरकार है या फिर अनुराग बासु हैं, इन जैसे लोगों ने सिनेमा को एक ग्लोबल के तौर पर पहुंचाया, ग्लोबलाइजेशन के तौर पे कि बाहर के टाइम जगहों पर भी मूवीज़ देखी जाती हैं, हिंदी मूवीज़, बॉलीवुड मूवीज़ जो यहाँ पर देखी जाती हैं, ठीक है। इन लोगों को ख्याति मिल मिली है ग्लोबल की। इन फिल्मकारों ने ऐसे ऐसे टॉपिक्स को उठाया जिससे बहुत सारे लोगों को घिन आती है।
तो मतलब इनकी जो वी, वो वीडियोस कह रही हूँ सॉरी इनकी जो मूवीज़ होती हैं वो ज़्यादातर कुछ अजीब तरीके की होती हैं, भूत से रिलेटेड है या किसी और चीज़ से रिलेटेड है तो इसलिए इन लोगों को इतना पसंद नहीं किया जाता। तो जी ये वाली चीज़ कि अब इन लोगों की जगह फिर जो हमारे नए लोग थे उन्होंने आने की कोशिश करी और वो लोग आए और उन्होंने आगे का जो था सारा मुद्दा संभालना शुरू करा। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को बोला कि युवा पीढ़ी जो है हिंदी सिनेमा के सेंटर में है कि सबसे ज़्यादा जो टिकट ख़रीदते हैं, सबसे ज़्यादा मूवीज़ देखते हैं, वो टीनेजर्स हैं या हमारे एडोलसेंट्स हैं, ये लोग हैं, ये ज़्यादातर इन मूवीज़ की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। और सिनेमा का मेन मकसद भी यही है, क्योंकि इंडिया में सबसे ज़्यादा युवा पाए जाते हैं, यूथ पाया जाता है सबसे ज़्यादा, ना ज़्यादा ओल्ड है ना ज़्यादा बच्चे हैं, युवा सबसे ज़्यादा पाया जाता है इस वजह से। सिनेमा की कहानी में भी और देखने वाली अलग अलग चीज़ें होती हैं, एंटरटेनमेंट के अलावा ड्रामा होता है और भूत की चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको कभी कभी मूवीज़ में आपस में रिलेट करके भी बना दिया जाता है। बहुत सी भूत की मूवी हैं जो एक तरीके से अवार्ड भी जीत चुकी हैं, जिन्होंने बहुत अच्छी डरावनी मूवीज़ बनाई हैं, बहुत सारी, ठीक है। तो फिल्मकार जो होते हैं ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि सच्चाई से लोगों को अवगत कराएँ। अब भाई तुम भूत की मूवीज़ दिखाओगे तो भूत से तो लोग सच्चाई से अवगत नहीं होंगे ना, लोग तो यही बोलेंगे भाई पागल बना दिया और हम बन भी गए, ठीक है, भूत वूत कुछ नहीं होते। तो जी ये वाली चीज़ कि एग्जाम्पल के तौर पे कुछ मूवीज़ ऐसी जिनसे बहुत ज़्यादा अवगत कराया गया, लाइक थ्री इडियट है, रंग दे बसंती है, स्टूडेंट ऑफ द ईयर है, ठीक है, दिल दोस्ती एक्स्ट्रा है। तो ये वाली जो फिल्में हैं ये युवा के मन को बहुत ज़्यादा छूने वाली मूवीज़ हैं। आज के टाइम पे बहुत जितने तुम जितने लोगों से डायलॉग सुन लो, थ्री इडियट्स के सबको डायलॉग्स याद हैं, सबको याद हैं, इसने इसके अंदर क्या क्या डायलॉग बोले हैं, क्या करा है, क्योंकि कुछ मोटिवेशंस भी हैं उसमें दिए गए हैं इस वजह से, ठीक है। तो युवाओं को सेंटर हर साल दर्जनों फिल्मों पर दी जाती है युवाओं को सेंटर बना के, ठीक है। आज कोई मूवी रिलीज़ हो रही है, आज कोई मूवी रिलीज़ हो रही है, रोज़ का कोई ना कोई मूवीज़ रिलीज़ होती ही होती है, ये बात हंड्रेड परसेंट श्योर है। आने वाले टाइम में सिनेमा युवाओं के लिए कुछ बेहतर करेगा, सिनेमा ने बोला। और सिनेमा ने ये वाली चीज़ बोली कि क्या बोला सिनेमा ने, सिनेमा ने बोला कि सिनेमा युवा जीवन के मुद्दों और समस्याओं को लेकर बेहद ईमानदार भूमिका निभाता है, इसलिए वो उनसे रिलेटेड चीज़ों को दिखाने में सफल रहता है, ठीक है। कि भाई अब कुछ मूवीज़ ऐसी हैं जिनमें उनकी, अब जैसे थ्री इडियट है, उसमें बोला गया, उसमें दिखाया गया है कि क्या सिचुएशन है स्टूडेंट्स की, स्टूडेंट्स की लाइफ कैसे गुजर रही है, स्टूडेंट ऑफ द ईयर में दिखाया गया है, रंग दे बसंती में चीज़ें दिखाई गई हैं, तो इस वजह से।
ठीक है, इसके अलावा युवा हिंदी सिनेमा में अपनी व्यावसायिक समस्याओं और सीमाओं को भी देखने में बहुत ज़्यादा गायब हो जाता है। वैसे तो टीनेजर्स या यूथ के पास पैसे नहीं हैं, अपने माँ बाप के लिए खर्च नहीं कर सकते, अपने लिए खर्च नहीं कर सकते, पढ़ाई पे नहीं लगाएँगे, पढ़ाई पे माँ बाप से लेंगे, लेकिन फ़िल्में ज़रूर देखेंगे। तो यही उनका अट्रैक्शन है अपनी तरफ बनाने के लिए सिनेमा वालों का, जो उन्होंने अच्छे से बना लिया है। ठीक है, हिंदी फ़िल्म उद्योग एक बहुत बड़ा उद्योग है, बहुत बड़ा उद्योग है, जहाँ पर इंडिया से बाहर से भी आई हुई बहुत सारे एक्ट्रेसेस काम करते हैं, एक्टर्स काम करते हैं। कैटरीना कैफ़ हैं, एलिज़ाबेथ है, सॉरी इज़ाबेल हैं, या फिर हमारी मुनमुन हैं, जैकलीन हैं, बहुत सारे हैं, सारा हैं, बहुत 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 सारे एक्ट्रेसेस हैं जो आउट ऑफ इंडिया से आई हैं और जिन्होंने इंडिया में अपने कदम इतने अच्छे जमा लिए हैं कि आज उनको उनके बलबूते पे जाना जाता है। आज लोग उन जैसा बनना चाहते हैं, वो ऐसी बन चुकी हैं। तो ये ज़रूर एक नई पीढ़ी पर उम्मीद सी जगा रही हैं कि हाँ, एक नई पीढ़ी को बहुत अच्छा वो मिलेगा। ठीक है, नई नई फ़िल्में आएँगी, नई नई चीज़ें आएँगी। उसके अलावा जो है हमारे ग्लोबलाइजेशन के तौर पर भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, जिसमें समाज का नया चेहरा देखने को भी मिलता है। ये फ़िल्मों में इंडिया से रिलेटेड सभी चीज़ों को मैक्सिमम दिखाया जाता है। सिर्फ़ और सिर्फ ये नहीं कि किसी पर्टिकुलर रिलीजन पे कोई मूवी बनाई गई हो, अगर कोई दंगे फसाद की मूवी भी बनाई जाती है तो उसमें भी अलग अलग रिलीजन्स को दिखाया जाता है, सिर्फ़ और सिर्फ। इसलिए ये वाली चीज़ें हैं कि आम तौर पे सिर्फ कुछ पर्टिकुलर रिलीजन्स को पॉइंट आउट कभी नहीं किया जाता सिनेमा में। क्यों? क्योंकि सिनेमा के भी कुछ राइट्स हैं, कुछ रूल्स हैं, जिसमें वो रिलीजन्स के तौर पे ऐसी चीज़ें नहीं कर सकते हैं। ठीक है, फ़िलहाल बहुत सारी ऐसी मूवीज़ हैं जिन पे बहुत बढ़ चढ़ के प्रोटेस्ट होते रहते हैं, सब कुछ होता है कि इसमें ऐसा दिखाया गया, वैसा दिखाया गया, तो वो सारी चीज़ें बस एक तरीके से टीआरपी बढ़ाने के लिए होती हैं। हालाँकि उसके अंदर ऐसा किसी भी रिलीजन को पॉइंट आउट नहीं किया जाता है अकॉर्डिंग टू सिनेमा वाले director, writer, producer etcetera. Okay student, so हम अपना कला विधा के रूप में सिनेमा के टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास में अगर आप लोगों को कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो या कोई भी सजेशंस हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.